गाइस मेरे पास है दो प्यारा सा स्मार्टफोन Realme C55 और Redmi 12C। दोनों फोन लगभग सेम स्पेसिफिकेशन के साथ आता है, इसलिए तो बहुत सारे दोस्त कंफ्यूज है ये दोनों फोन लेकर। आज इस वीडियो में दोनों फोन के बीच डिटेल स्पेसिफिकेशन कंपेयर करूंगा और मैं आपको बहुत ही आसान तरीके से समझाऊंगा ये दोनों फोन से कौन सा फोन बेस्ट है। चलिए दोस्तों कंपैरिजन शुरुआत करता हूँ दोनों फोन की डिस्प्ले से। अब भी शुरुआत कर दीजिए इस वीडियो को लाइक करके। देखिए यार दोनों फोन की डिस्प्ले के साइज की तरफ देखा जाए, यहाँ पर बड़ा डिस्प्ले के साथ आता है Realme C55। Realme C55 ये जो फोन आता है 6.72 inch full HD plus resolution के साथ और इसमें है सेंटर पंच होल। और Redmi 12C आता है 6.71 इंच HD plus resolution के साथ, इसमें है वाटर ड्रॉप नॉच। और Realme में है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट, Redmi में है नॉर्मल सा 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। दोनों फोन में ब्राइटनेस बहुत ही अच्छा मिलता है, आउटडोर पर या इंडोर पर यूज करोगे तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा, लेकिन Realme का पीक ब्राइटनेस ज्यादा मिलता है। Redmi में है वाइड वाइन L3 का सपोर्ट। दोनों फोन में आप YouTube पर फुल HD में वीडियो को देख पाओगे। एक वीडियो सैंपल आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आप पर देख सकते हो। बेटर कलर कॉन्ट्रास्ट और बेटर डिटेलिंग दिखाई देगा Realme में। अगर आप मूवी या वीडियो ज्यादा देखते हो Realme का फोन आपके लिए परफेक्ट बन जाता है। और एक चीज के मामले में जो फोन है परफेक्ट बन जाता है जो है परफॉर्मेंस में। Realme का फोन आता है MediaTek की तरफ से G88 chipset के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 12 नैनोमीटर पर बना हुआ है। और Redmi का फोन आता है MediaTek की तरफ से G85 chipset के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है। ये जो चिपसेट है 12 नैनोमीटर पर बना हुआ है। दोनों फोन का अंतुतु स्कोर आप यहाँ पर देख सकते हो। ज्यादा अंतुतु स्कोर के साथ आता है Realme, जैसे इसमें अंतुतु स्कोर ज्यादा है इसमें परफॉर्मेंस भी अच्छा मिल जाएगा। अगर आप BGMI जैसा गेम खेलते हो तो दोनों फोन में आप 40 FPS में खेल पाओगे। अगर आप जायरो प्लेयर हो तो आपके लिए Realme का फोन मस्त होगा, इसमें जायरो बहुत ही अच्छा मिल जाता है, Redmi में जायरो नहीं मिलता है। दोनों फोन में स्क्रीन रिकॉर्ड करके गेम प्ले करोगे तो फोन ओवरहीट नहीं होता है, लेकिन Redmi में FPS down हो जाता है और फोन थोड़ा सा हैंग करता है। मेरे पास है दोनों फोन का six GB variant, L P D D R four X RAM के साथ दोनों फोन आता है। ऑब्वियसली दोनों फोन में वर्चुअल रैम का फीचर्स मिलता है, लेकिन यार रैम मैनेजमेंट के मामले में दोनों फोन मस्त काम करता है, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। आपके मन में जरूर क्वेश्चन आएगा ये दोनों फोन से कौन सा फोन कैमरा में बेस्ट है। ऐसे भी Realme का फोन आता है पीछे की तरफ डुअल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रखा है सिक्सटी फोर मेगापिक्सल और टू मेगापिक्सल है। Redmi का फोन आता है पीछे की तरफ डुअल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर है 50 मेगापिक्सल और 0.8 मेगापिक्सल है, जो किसी काम का नहीं है। Realme के बैक कैमरा से आप फुल HD में 60 FPS पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। Redmi के बैक कैमरा से फुल HD में 30 FPS पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। पहला आप लोग दोनों फोन का वीडियो सैंपल देख लीजिए।
वीडियो रिकॉर्ड हो रहा है फुल एच डी थर्टी FPS में, तो आप पहला स्टेबलाइजेशन देख सकते हो कौन सा फ़ोन में अच्छा दिखाई दे रहा है। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर ऑटो फोकस टेस्ट कर लेते हैं। पहला मैं टेस्ट करूँगा Redmi के फ़ोन में। यहाँ पर ऑटो फोकस बढ़िया काम कर रहा है, यहाँ पर Realme में भी बढ़िया काम कर रहा है। तो साउंड भी सुन सकते हो कौन सा फ़ोन अच्छा रिकॉर्ड करता है।
कुछ फोटो सैंपल आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो Redmi का फोन जो है थोड़ा सा डार्क फोटो क्लिक करता है, उसके कंपैरिजन में Realme थोड़ा सा ब्राइट फोटो क्लिक करता है। कुछ स्काई का फोटो मैंने क्लिक किया था, आप यहाँ पर देख सकते हो Realme ने कितने अच्छी तरीके से कलर को ऑप्टिमाइज करता है और देखने में काफी खूबसूरत भी लगता है। नेचुरल कलर की तरफ देखा जाए Realme थोड़ा सा कलर को ज्यादा बूस्ट करता है,
इसके वजह से फोटो देखने में काफी खूबसूरत लगता है। और दोनों फोटो को मैं जूम कर रहा हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हो डिटेलिंग दोनों फोन में मस्त मिलता है। ऐसे भी Redmi में है 5 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा, Realme में है 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा। दोनों फोन की सेल्फी कैमरा से आप फुल एचडी में 30 FPS पर वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे। और वीडियो सैंपल आप यहाँ पर देख लीजिए, दोनों फोन जबरदस्त वीडियो को रिकॉर्ड करता है। स्किन टोन में आपको डिफरेंस मिल जाएगा, ये छोड़कर दोनों फोन डायनेमिक रेंज को ठीक ठाक तरीके से मैनेज कर लेता है और लाइटिंग पोजीशन को भी अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। कुछ फोटो सैंपल आपके साथ शेयर करो, आप यहाँ पर फोटो देख सकते हो। यार स्किन टोन का कलर को थोड़ा सा ज्यादा रेड कर देता है Realme का फोन, लेकिन Realme के फोन में डायनामिक रेंज जो है बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज करता है और इसमें ज्यादा मेगापिक्सल मिलता है, इसकी वजह से Redmi से थोड़ा बेटर डिटेलिंग के साथ आता है। Redmi डायनामिक रेंज को मैनेज नहीं करता है, लेकिन Realme आप यहाँ पर देख सकते हो कितना खूबसूरत कलर प्रेजेंट कर रहा है। हाँ दोस्तों, Realme का कलर जो है थोड़ा सा ज्यादा बूस्ट दिखाई देगा, इसके वजह से तो इसका फोटो देखने में काफी खूबसूरत लगता है। कुछ फोटो मैंने पोर्ट्रेट मोड पर क्लिक किया था, दोनों फोन बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर कर लेता है और एज डिटेक्शन को भी अच्छी तरीके से मैनेज कर लेता है। लेकिन डायनामिक रेंज की तरफ देखा जाए Realme यहाँ पर विनर रहता है। दोनों फोन का फोटो सैंपल और वीडियो सैंपल आपके साथ शेयर किया, तो आप आपके नीड्स के हिसाब से कैमरा में कोई भी एक फोन को चूज कर सकते हो। लेकिन डिजाइन की तरफ देखा जाए, मुझे Redmi के कंपैरिजन में Realme का डिजाइन सबसे अच्छा लगा है। ये जो फोन है पीछे से देखने में काफी खूबसूरत है, लेकिन Redmi से थोड़ा सा भारी है और थोड़ा सा मोटा भी है। इसका जो फ्रेम है पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है और इसके पीछे की तरफ भी पॉलीकार्बोनेट मिलता है, जिसमें मैट फिनिशिंग है, लेकिन कैमरा का बाम बहुत ज्यादा बाहर हुआ है। इसका बिल्ड क्वालिटी सॉलिड रखा है, फोन पीछे से दबता नहीं है और इसके पीछे की तरफ फिंगरप्रिंट का निशान वगैरह नहीं आता है। इसमें है side mount fingerprint sensor, flat display के साथ आता है, सेंटर पंच होल है। Redmi का डिजाइन भी इतना बुरा नहीं है, फोन पतला है, हल्का है, हाथों में कंफर्टेबल फील देता है। इसका जो फ्रेम है पॉलीकार्बोनेट का बना हुआ है, पीछे की तरफ हार्ड पॉलीकार्बोनेट यूज किया है और इसमें क्रैशेस या फिंगरप्रिंट का निशान वगैरह नहीं आता है। लेकिन इसके पीछे की तरफ फिंगरप्रिंट सेंसर रखा है, हर बात तो फास्ट काम करता है, कैमरा का बाम भी इतना ज्यादा बाहर नहीं हुआ है। फ्लैट डिस्प्ले के साथ आता है और इसमें वाटर ड्रॉप नॉच भी है। Realme में है एंड्रॉइड 13, Redmi में है एंड्रॉइड 12। अगर आपको अच्छा ओएस फोन चाहिए तो आप Redmi की तरफ देख सकते हो। Redmi में MIUI 13 मिलता है और Realme में Realme UI 4.0 मिलता है। Realme UI से मुझे Redmi का UI सबसे अच्छा लगा है। ऐसे भी दोनों फोन में प्री इंस्टॉल ऐप भी मिलता है और थोड़ा बहुत बग्स भी मिल जाता है। दोनों फोन में आप SD कार्ड को यूज कर पाओगे। दोनों फोन 4G phone है, लेकिन 4G plus का सपोर्ट नहीं मिलता है। Redmi में म्यू डायलर मिलता है, इसमें आप आराम से कॉल को रिकॉर्ड कर सकते हो, कॉल रिकॉर्डिंग का अनाउंसमेंट सुनाई नहीं देता है। Realme में गूगल डायलर मिलता है, इसमें कॉल रिकॉर्डिंग का अनाउंसमेंट सुनाई देता है। दोनों फोन में सिंगल माइक है, माइक को दोनों फोन बहुत ही अच्छी तरीके से मैनेज कर लिया है। हैप्टिक फीडबैक दोनों फोन में मस्त मिलता है, सारे लेवल दोनों फोन में विद इन लिमिट है और दोनों फोन में 3.5 mm ऑडियो जैक भी मिलता है। लेकिन Realme के अंदर एक अच्छा फीचर्स मिलता है जो Redmi में नहीं मिलता है। इसमें मिनी कैप्सूल करके एक फीचर्स मिलता है। जब आप फोन को चार्ज में लगाओगे, सेंटर पंच होल से एक पॉपअप विंडोज ओपन होता है, जिसमें Battery परसेंटेज और कितने वाट से फोन चार्ज हो रहा है वो शो करता है, लाइक डायनामिक आइलैंड की तरह। ये जो फीचर्स है आईफोन की फोन में मिलता है, ये आपको रियलमी के फोन में मिलेगा, रेडमी में नहीं मिलेगा। दोनों फोन में सिंगल स्पीकर है, लाउडनेस दोनों फोन में मस्त मिल जाता है। दोनों फोन में 5000 एमएएच की Battery है, लेकिन रियलमी का फोन आता है इनबॉक्स 33 वाट का एडेप्टर के साथ, रेडमी का फोन आता है इनबॉक्स 10 वाट का एडेप्टर के साथ। अगर आपको चाहिए फास्ट चार्जर के साथ साथ अच्छा Battery बैकअप फोन, तो आपके लिए रियलमी का फोन सबसे अच्छा होगा। चलिए दोस्तों, आप सीधी सी बात करते हैं, ये दोनों फोन से कौन सा फोन बेस्ट है और कौन सा फोन आपको लेना चाहिए। दोनों फोन की प्राइस और स्पेसिफिकेशन की तरफ देखा जाए, मुझे Realme C55 सबसे अच्छा लगा है। इसमें फुल एच डी प्लस डिस्प्ले मिलता है और आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा ले सकते हो। इसमें जो प्रोसेसर मिलता है उसको बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है। अगर आप गेम खेलते हो, अगर आप फोन को थोड़ा हेवी में यूज करते हो, इसमें अच्छा परफॉर्मेंस मिल जाएगा। इसका कैमरा क्वालिटी भी अच्छा है और सबसे अच्छी चीज इसमें मिनी कैप्सूल जैसा फीचर्स भी मिलता है और फोन आता है इनबॉक्स 33 वाट का एडेप्टर के साथ। ओवरऑल दोस्तों, अगर आपका बजट टाइट है तो आप रेडमी की तरफ देख सकते हो। अगर आप बजट को बढ़ा सकते हो तो आप आंख बंद करके Realme C55 को परचेस कर लीजिए। ये जो फोन है रेडमी से बेहतरीन फोन है। तो आपको क्या लग रहा है ये दोनों फोन से आपके हिसाब से कौन सा फोन बेस्ट है, अब मुझे Comment में जरूर बता सकते हो, क्योंकि सबका ओपिनियन अलग अलग होता है। मुझे पूरी उम्मीद है आपका डाउट मैंने क्लियर कर दिया। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कर दीजिए, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। अगर आपने अभी तक Redmi 12C का अनबॉक्सिंग वीडियो नहीं देखा तो आप यहाँ पर क्लिक करके वीडियो को देख सकते हो।